जय महाकाल दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ भले चंगे होंगे, मज़े में होंगे। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को कुमकुम की शक्ति के बारे में परिचित करवाऊंगा। कुमकुम में कितनी शक्ति है, कितनी शक्तिशाली ये चीज़ है कि इसके प्रभाव से व्यक्ति जो कुछ चाहता है वो हासिल कर सकता है। आपने देखा होगा दोस्तों कि महिलाएं कुमकुम का तिलक लगाती हैं। ये सौभाग्य का प्रतीक होता है, ये सौभाग्य को बढ़ाता है और कुमकुम ही शक्ति का प्रतीक है। जब पुरुष इसको अपने मस्तिष्क पर धारण करता है तो यही कुमकुम शक्ति का प्रतीक बन जाता है। दोस्तों, ये जो कुमकुम है, आपने देखा होगा कि कुमकुम जब भी जो राजा रजवाड़े महाराजा लगाए लगाया करते थे, उसको अंगूठे से लगाते थे और ऐसा भाल पर सीधा तिलक लगाया करते थे इसका। यह तिलक विजय श्री के लिए होता है। यदि आप भी कभी कुमकुम का इस तरह से प्रयोग करना चाहें, जैसे कोई कोर्ट कचहरी का आप पर मुकदमा है या किसी ऐसी जगह पर आपको जाना है जहां हार जीत का फैसला होने वाला है, ऐसी जगह पर आपको हमेशा सवेरे ही जब आप पूजा पाठ करके फुर्सत होते हैं तो जो आपने कुमकुम माता जी को या जिस किसी भी देवी देवता को आप मानते हैं उनका तिलक किया है, उसमें से जो बचा है उससे आप अपने अंगूठे से इस तरह से तिलक करें या अपनी धर्म पत्नी से इस तरह से तिलक करवाएं। ऐसा करने से आप जिस किसी भी कार्य में जाएंगे उस कार्य में आपको निश्चित ही विजय प्राप्त होगी। तो दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल में नए हैं तो मैं आपको बता दूं कि हम इस चैनल के माध्यम से हमारे प्राचीनतम ग्रंथों में छुपे हुए कई ऐसे गूढ़ रहस्य हैं जिनके बारे में जानकारी प्रदान करते हैं। तंत्र मंत्र टोने टोटके के बारे में जानकारी प्रदान करते हैं। अंक शास्त्र, ज्योतिष शास्त्र, व्रत त्यौहार, पूजा विधि के बारे में भी समय समय पे जानकारी प्रदान करते रहते हैं। तो यदि आप भी इसी तरह की जानकारी में रुचि रखते हैं तो अभी हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी हम इस चैनल के माध्यम से इसी तरह की जानकारी आपको देते रहेंगे। तो दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि कुमकुम का प्रयोग कि जिसके करने से आपका मन में जो कोई इच्छा है वो इच्छा बिना मांगे ही आपकी पूरी होने लग जाएगी। दोस्तों, आप जानते हैं कि ये संपूर्ण सचराचर जगत में यदि कोई वस्तु या व्यक्ति आपको चाहिए तो यदि भगवान विष्णु आप पर प्रसन्न होते हैं तो वो वस्तु या व्यक्ति या कोई भी चीज़ आपको चाहिए वो आपको बिना मांगे स्वतः ही मिलने लग जाती है। क्योंकि जब भगवान विष्णु प्रसन्न होते हैं तब आप पर वो अपने आप चीज़ों की वर्षा करवाने लग जाते हैं।
तो इसके साथ साथ आपका जो भाग्य है उसको भी आप चमकाएं। ऐसा करेंगे तो आपको जो कुछ चाहिए वो आपको मिलने लग जाएगा। इसके लिए क्या करें आप, सवेरे आप भगवान विष्णु की जो कोई भी पूजा करते हैं वो पूजा में भगवान विष्णु को चंदन का तिलक अवश्य लगाएं। और चंदन का तिलक हमेशा बैठ करके लगाना चाहिए, कभी भी खड़े होकर के नहीं लगाना चाहिए। चंदन का तिलक आप कभी भी लगाते हैं तो जो कोई तिलक आप भगवान की मूर्ति में लगाते हैं या तस्वीर में लगाते हैं तो उससे जो बचा हुआ होता है उसी से ही चंदन का तिलक आपको लगाना चाहिए। स्वयं चंदन पीस करके तिलक नहीं लगा लेना चाहिए। पहले आपको भगवान को लगाना चाहिए, उसके बाद में जो बचता है वही अपने भाल पर, अपने मस्तिष्क पर धारण करना चाहिए। तो ऐसा ही चंदन का तिलक आप अपने सिर पर लगा लें, बीचों बीच में लगा लें, इस तरह से गोल कर लें और उसके बीच में आप एक लाल कुमकुम का तिलक लगा लें। पहले आप चंदन का एक बड़ा सा ऐसा तिलक लगा लें और उसके बराबर बीचों बीच में आप लाल कुमकुम का तिलक लगा लें। ऐसे करने से आपके सौभाग्य के सारे ही दरवाजे खुल जाएंगे और आप बिना मांगे देखेंगे कि जो कुछ आपको चाहिए था एक एक करके सारी चीज़ें आपको मिलने लग जाएंगी। तो दोस्तों, नित्य प्रति इस क्रिया को करें। दो मिनट का काम है, लेकिन यह क्रिया आपके बंद भाग्य के सारे दरवाजे खोल देगी और आपको जो कुछ चाहिए वो बिना मांगे ही मिलने लग जाएगा। तो चलिए दोस्तों, अब इसी उपाय के साथ मुझे दीजिए विदा और आप लोग देखते रहिए DIVYA PRAKASH और अपने जीवन में लाभान्वित होते रहिए। धन्यवाद।